ओम शांति। तीन सितंबर। बाबा हम सभी को नशा चढ़ा रहे हैं। गीत बजा है मुरली से पहले, तुम्हें पाके हमने जहां पा लिया है। तो बाबा याद दिला रहे, बच्चे तुम किसके सम्मुख बैठे हो और तुम बाप से इस समय स्वर्ग की बादशाही पा रहे हो। तुम्हें बहुत नशा होना चाहिए। तुमने बाप के द्वारा बाप को जान लिया है, अर्थात भगवान के द्वारा ये जान लिया है कि भगवान कौन है और मैं कौन हूं। तुम आत्मा भी निराकार हो, लेकिन निराकार तब हो जब तक तुम शरीर में नहीं आए। मैं परमात्मा सदा ही निराकार हूं। जब तुम शिव बाबा बोलते हो तो लोग सोचते हैं ये अपने ब्रह्मा बाबा को शिव बाबा कहते हैं। नहीं, मैं इसके तन में आया हूं, ये मेरा रथ है, ये ब्रह्मा है, इसके द्वारा मैं विष्णुपुरी की स्थापना कर रहा हूं, तुम्हें राजयोग सिखा रहा हूं। तुम्हें एक दूसरे को भी शिव बाबा की याद दिलानी है। मैं भारत में ही आता हूं, भारत में आकर सबकी सदगति करता हूं। इसलिए भारत सारे संसार का महान तीर्थ है। भारत ही स्वर्ग बन जाता है, बाकी और सभी धर्म समाप्त हो जाते हैं। महाभारत लड़ाई सामने खड़ी है, बहुत खूने नाहक खेल होगा, तुम देख भी नहीं सकोगे। नाहक कहते हैं बिना मतलब, बिना मतलब खून होंगे लोगों को। यहाँ तो एक का कोई मर्डर कर दे तो केस हो जाए, फांसी लग जाए, सबका ही खून होगा। कौन किसको पकड़ेगा? प्राकृतिक प्रकोप होंगे, करोड़ों करोड़ों लोग एक साथ समाप्त हो जाएंगे। ये महाभारत लड़ाई भी सामने खड़ी है। ये कल पहले जैसे लगी थी, अब फिर लगने वाली है। लेकिन ये महाभारत युद्ध बहुत ही कल्याणकारी है। इससे भारत में स्वर्ग के गेट खुलते हैं। तुम अखबारों में भी डाल सकते हो, भगवान पुनः आकर भारत को स्वर्ग बना रहा है। कल पहले की तरह राजाई देने आ गया है, आकर समझो।
ये नहीं कह सकते कि ये नाटक क्यों बना, ये संसार क्यों बना, कब बना, किसने बनाया। बच्चे, ये तो अनादि बना बनाया है। जैसे तुम एक्टर हो, मैं भी इस ड्रामा में एक्टर हूँ। मैं ड्रामा का डायरेक्टर, मुख्य एक्टर हूँ, क्रिएटर हूँ। तुम इसमें शरीर लेकर पार्ट बजाते हो। मैं कल्प के अंत में संगम युग पर आता हूँ, भारत में आता हूँ। भारत की महिमा बहुत बड़ी है। मैं आकर तुम्हें सारा ज्ञान देता हूँ। कहता हूँ बच्चे, मन मना भव, मुझे याद करो तो तुम्हारे सारे ही विकर्म विनाश हो जाएंगे। तुम बन जाओगे विकर्माजीत। बहुत सुंदर शब्द है। और विकर्माजीत बनते बनते तुम कर्मातीत हो जाओगे। तो तुम्हें ध्यान देना है, कोई भी छोटे से छोटा भी विकर्म यानी पाप कर्म न हो। योग बल से तुम्हें सभी पास्ट के विकर्मों को भी नष्ट कर देना है। तुम जन्म जन्म भक्ति करते आए। पहले एक की भक्ति थी, उसको अव्यभिचारी भक्ति कहते थे। फिर अनेकों की भक्ति हो गई, इसको व्यभिचारी कहते हैं। ज्ञान है बीज और भक्ति है उसका वृक्ष। वृक्ष तो बहुत बड़ा हो गया है। भिन्न भिन्न तरह की भक्ति सभी धर्मों में प्रचलित हो गई है। ज्ञान का तो बहुत विस्तार होता नहीं, बीज का ज्यादा विस्तार नहीं होता, विस्तार वृक्ष का होता है। तो अब तुम्हें सेवा करनी है। बाबा एक बहुत अच्छी बात कह रहे। बाबा के पास कन्याओं का बहुत रिगार्ड रहता है। देखो, स्वयं भगवान कन्याओं को सम्मान देते हैं कि बच्ची तुम निर्बंधन हो, इस ईश्वरीय सेवा में लग जाओ। गृहस्थियों को तो बहुत सारा बंधन रहता है, तुम उड़ते पंछी हो, बाबा के इस महान कार्य में लग जाओ। गृहस्थ में तो क्या होता है, कई माताएं कहती हैं बाबा हमारा बच्चों में बहुत मोह है। बाबा कहते हैं बच्चे इस मोह ममत्व को तो मिटाना ही होगा, ट्रस्टी बन जाओ, सब कुछ शिव बाबा का है, ये बच्चे भी उसके हैं, ट्रस्टी बनकर पालना करो तो तुम्हारा मोह ममत्व भी कम होता जाएगा, क्योंकि बाबा तुम्हारे लिए नई दुनिया की रचना रच रहे हैं। अब तुम्हारा मोह एक तो उसमें होना चाहिए और एक तुम्हारा शुद्ध मोह शिव बाबा में होना चाहिए, जो तुम्हें सब कुछ दे रहा है। तो एक दूसरे को शिव बाबा की याद दिलाते रहो, उन्नति को पाते रहो। इस मोह ममता से जोड़कर बाबा कह रहे हैं तुम ज्ञानी आत्माएं बने हो, नॉलेजफुल बने हो, तुम्हें सदा हर्षित रहना है, रोना नहीं है। जिन रोया तिन खोया। जो रोना प्रूफ हो जाते हैं उनको राजा ही मिल जाती है। बहुत बड़ी बात बाबा कह रहे हैं। तुम्हें तो पतियों का पति मिला है, ये तो सारी दुनिया ही खत्म होने जा रही है। अब रो नहीं, रोना प्रूफ हो जाओ, ट्रस्टी बन जाओ, ममत्व को निकाल दो। तो बाबा सुंदर सुंदर बातें हमें सिखा रहे हैं, सेवा के लिए भी मोटिवेट कर रहे हैं। अपने दुकानों में भी चित्र लगा दो, छोटी दुकान है छोटे छोटे चित्र लगा दो, जो भी आए उसको समझाओ स्वर्ग की राजाई कैसे मिल रही है, भगवान आकर कैसे सत्य ज्ञान दे रहे हैं। आप भी आओ, उससे राजयोग सीखकर अपनी तकदीर को महान बनाओ, तो बाबा की सेवा बहुत बढ़ जाएगी और लोग तुमसे ज्ञान सुनकर खुश भी बहुत होंगे। वरदान है साक्षीपन की सीट पर स्थित रहकर परेशानियों को समाप्त करने वाले मास्टर त्रिकालदर्शी भव। तुम ज्ञानी आत्माएं हो, तुम्हारे मन में क्या क्यों के क्वेश्चन नहीं उठ सकते। ड्रामा की हर बात में कल्याण है, नुकसान में भी कल्याण छुपा हुआ है। इसलिए साक्षी होने का अभ्यास करो तो तुम कभी भी परेशान नहीं होंगे। प्रतिज्ञा करो, न परेशान होंगे न परेशान करेंगे। स्लोगन है, अपनी कर्मेंद्रियों को आज्ञा में चलाना ही स्वराज्य अधिकारी बनना है। तो आज का हमारा अभ्यास रहेगा, एक तो इस खेल को सृष्टि के आदि से और अंत तक साक्षी होकर देखेंगे कैसे खेल चलता आया है, और प्रैक्टिस करेंगे। मैं आत्मा मस्तक सिंहासन पर विराजमान स्वराज्य अधिकारी हूँ, मन बुद्धि की मालिक हूँ, कर्मेंद्रियों की मालिक हूँ, मैं राजा हूँ, मास्टर सर्वशक्तिवान हूँ। बार बार ये अभ्यास दोहराएंगे, शक्तियां भी बढ़ेंगी, कर्मेंद्रियां कंट्रोल में भी रहेंगी। ओम शांति।
To watch Peace of Mind channel videos on YouTube, subscribe us on youtube.com slash TV Peace of Mind. Just a click for a peaceful life.